अदिन्न दाना विर्मनी सिख्खा पदंस्मादियामी कामेस लिछ जारा विर्मनी सिख्खा पदंस्मादियामी एक सब्द होता है धाई यानि की धान यह जो सब्द है यानि सब्द है यह बहुत पुराना सब्द है भरत का इस धाई से इस धान से इस धन्ने से इस धन्रबाद से सारे सब्द बने हुए इसको भात भी बोलते हैं जो हम भात भटते हैं अपनी बहनों का और अपनी माताओं का जो कहते हैं पुराना रिवाज रहा है कि हर घर में चावल यानि धई पैदा होते थे चावल नाम हमारा नहीं है चावल नाम बाहर से आया है पर चावल ज्यादा प्रमुख है तो धई या धान बोलेंगे या धन बोलेंगे तो धई या धान या धन जब हर घर में पैदा होता था और आज भी होता है और इसी धाइं से धान का एक नाम और भी है जिसको करू बोलते थे करू वाने पके हुए धाई या पके हुए चावल उसी चाह करू प्रडेस बना है कुरू प्रडेस बना है कुरू छेत बना है कुरू खेत बना है यह जो नाम है धाई और धन्य का इसलिए कहते थ धन धाने से भरपूर रहें, धन जो आज पैसे में चलता है, रुपे में चलता है, ये रुपे पैसे तब नहीं छपते थे, बुद्ध के काल से पहले या बुद्ध के समय या बहुत पहले जब हम समण हुआ करते थे, हमारा जितना भी संपत्ती होती थी, वो सारी की सारी धा होती थी धन्य होती थी धान होती थी और जिसको आज की समय हम कहते हैं कि चावल लगा रहे हैं या पेड़ी लगा रहे हैं अगर किसी के पास धई खतम हो जाए धन खतम हो जाए धान ने खतम हो जाए तो उसको बोलते थे कि ये निधन हो गया यानि कि इसके पास में धई नहीं है धान नहीं है धन नहीं है खाने के लिए चावल नहीं है तो निधन हो गया और ऐसे व्यक्ति को जो चावल नहीं खा सकता था यानि जो डैड हो गया मर गया अब वो चावल नहीं खा सकता धन नहीं खा सकता धाई नहीं खा सकता तो उसको कहते थे निधन हो गया नी सब्द जिसमें लग जाए इसका मतलब नीचे हो गया डाउन हो गया तो उसको कहते थ निधन हो गया निधन का मतलब बाद में मिर्टू यानि मच्चू माल लिया गया पाली में मिर्टू को मच्चू बोलते हैं पर इसको मिर्टू के नाम से आज की समय माना गया ऐसा कि निधन हो गया निधन का मतलब धही चावल नहीं खा रहा है अब इसका सरीर बेकार हो गया खा सकता निधन हो गया या इसके पास चावल नहीं रहे या बाद में इसको निर्धन भी किया गया निर्धन का मतलब है जिसके पास में धहीं या धने या चावल नहों बाद में इसको धन से पैसे से सोने से चांदी से रुपे से बैंक विलें से जोड़ दिया गया तो निर् निधी माने कहते थे गड़ा हुआ खजाना, रखा हुआ खजाना, गड़ा हुआ खजाना मतलब जो चावल जमीन के अंदर पैड़ी जो पौधा लगा हुआ है, वो गड़ा हुआ है, वो गड़ा हुआ खजाना, पैसा रुपया नहीं था उस समय, कोई हीरे मोती नहीं थे उ बर्तन पे तो निधी का मतलब हो गया जो गड़ा हुआ जमीन के अंदर गड़ा हुआ है लोगोंने बाद में कह दिया कि जमीन के गड़े नीचे गड़ा हुआ सोना है चांदी है पैसा हीरे मोती जवार वो नहीं जो चावल का पौधा जो धही का पौधा जो धान का पौधा नीचे गड़ा हुआ है उसको निधी बोलते हैं और यह जो निधी है अगर इस निधी में सन्नी लगाने साथ में तो सन्निधी हो जाता है सन्निधी का मतलब है कि नीचे और सन्नी माने साथ साथ गड़े हुए रखे हुए बैठे हुए तो सन्निकट यानि सन्निधी हो गया औ और सन्निकट अगर बोलते हैं कहते हैं ये बड़ा सन्निकट है इसका इसके बड़े सन्निकट है तो इसका मतलब है कि ये इसके साथ में बहुत ज्यादा किलोज है इसका पड़ोसी है सन्निकट का मतलब पड़ोसी होता है तो जो सन्निधी है सन्निधी का मतलब है कि ऐसा खजाना जो साथ साथ रहता है इसी से बात में सन्निवास बना सन्निवास मतलब जो साथ साथ रहते हैं सम्मिलन करते हैं और इस किरिया को कहते थे सन्निपातन और इसको बुद्ध कहते थे सन्निपात बहुल यानि बहुत साहे लोग जो साथ साथ बैठके सन्निपात बहुल कह साथ-साथ है और एक सब्द और बना सनीचर सनीचे से सनीचर बना यानि कि जो साथ-साथ रहते हैं और फिर इसमें वार लगा दिया वार का मतलब होता है आबरती या मौका तो हो गया सनीचे वार और सनीचे वार का मतलब है साथ-साथ एकटे रहने का दिन आबरती और इस सनी वार से बना सनीचर से बना शनीचरिया सनीचरिया यानि कि लगाता रिपीट होने की आदत चरिया का मतलब आदत पड़ गई बार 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 साथ बैठने की आदत पड़ गई और उस सनीचरिया से फिर बना सनीचर और उस सनीचर से बना शनीचर और उस सनीचर को कह दिया मनूस सनीचर और फिर कह दिया शनीचर का दिन सबसे खराब और फिर कह दिया सनीवार बहुत मनूस है इस दिन घर से बाहर ना निकलें और फिर कह दिया कि सनीवार को लोहे का अहतियार लोहा साथ ना रखें और आज सनीवार है आज सनीवार है और सन्यवार को हम हमेशा जादा लोग जोटते हैं जतने जादा से जादा हो उतने जादा जादा जोटते हैं और जतने हिया हैं और भी लोगों को जोटे हैं किसी का डिवाइस काम नहीं करता, किसी का करता है किसी का मॉबाइल काम करेगा, किसी का नहीं करेगा पर कोई बात नहीं दिन में बैठें रात में बैठें सुबह बैठें क्योंकि ये हमारा मौका है ये हमारा वार है जब हम बुद्ध से पहले इस दिन साथ साथ बैठा करते थे और इसलिए इसको सनिवार सनिवार सनिचरिया शनिचर और सुब सनिवार बोलते हैं यानि कि मंग मंगलकारी सन्निवार, आज है मंगलकारी सन्निवार, कैसे मंगल करता था? जब बहुत सारे लोग सन्निपात बहुन करते हैं, सन्निकट होते हैं, एक दूसरे के सासाथ बैठते हैं, एक दूसरे के प्रॉस्म रहते हैं, सन्निवास करते हैं, सन्निवेशित होते हैं, सम्मिलन क करते हैं संगिती करते हैं तो एक दूसरे के दुख दर्द को बाड़ते हैं किसी के पास खाना नहीं है तो खाना देंगे किसी के पास कपड़ा नहीं तो कपड़ा बाटेंगे किसी के पास में कोई ऐसी कहानी है जो दुख बरी है तो वह अपना दुख बाटेगा किसी के पास के साथ सस्त्र वाले दंडे के साथ यह हमारी प्राचीन एक प्रंपरा प्राचीन क्रिया प्राचीन चरिया प्राचीन आदत है और इस चरिया को इस चरिया को इस दिन चरिया को हम भूले नहीं पर इसके अर्थ बदल के हमको बताए गए सनीवार तो आज भी खास है पर कीचड जो है वह काला होता है और स्च में काला होता है थोकि जितने भी समण है वो काली है kohi सफीद नहीं है कोई अवर्ण नहीं है अवर्ण का मतलब है वर्ण माने पाली में होता है रंग और ए माने नहीं अवर्ण का मतलब है बिना रंग का यानि सफेद खाल का और हम थे सैवर्ण सैवर्ण का मतलब है जो सुनहरी जिसकी आभा है जो गहूं जैसा है जो हिरन जैसा है जो उकते तो वे सुफ़ जैसा है, ऐसी चम्ली वाले सेवन, हम सेवन होते थे और वो जो सफिद लोग आए, वो एवन होते थे और बाद में फिर hybrid बन गया, mix बन गया तो उसको बोने लेगे संकरवन, संकरवन का मतलब है, mix रंग के संकरवन बन गए, ना सफद यानि बिना रंग के और ना रंग वाले तो जितने भी सनी के जितने भी आप इस तूप देखोगे तूप देखोगे वो काले लोगों के होते हैं और काले लोगों के हाथ में इतना खतना खतियार वगरा दिखा जाता है पुराने लोग हैं हम पुराने सनीचर हैं हम पुराने सनीचरिया हैं हम वास्त बैठता था तो लोग ड़के मारे हाँ जोडते थे और सन्निवार को जो ऐसे लोग थे जो समण नहीं थे वो दुबग जाते थे भाग जाते थे तो कि आज सन्निपाद बहुल होगा ये खटे होंगे तो आज कुछ भी हो सकता है इसलिए वो कभी सन्निपाद बहुल के दूर लोग मिले आपस में चाहे चार मिलें चाहे दस मिलें चाहे परवार मिलें चाहे पड़ोसी मिलें चाहे बच्चे मिलें चाहे बुड़े मिलें चाहे च्छातर मिलें चाहे करमचारी मिलें चाहे चप्रासी मिलें चाहे अफसर मिलें चाहे नियता मिलें और मिलें आपस में और सब्दे याद रखें सन्नी चरिया, सुब सन्नी चरिया, सुब सन्नी वार, यह हमारा सुब सन्नी वार है, इसलिए यहां जुड़ना बहुत लाजमी होता है और जरूरी होता है कि सारे सारे लोग आएं, पर हम यहां जुड़ते क्यों हैं, यह सवाल क्योंकि हम यहां पर्व है चाईद है चाए कुछ भी है पर ये पोर्टल बंद नहीं हुआ ये लगातार लगातार एक्साइज कर रहा है और अपको इसकी मीटिंग बहुत बढ़ गई है दिन में भी चलती रहती है और शाम को तो आठ वैसे लेके ग्यारे वे तक डेली चलती है डेली चलती है कोई नागा इसकी नहीं है कोई एपसेंट इसकी नहीं है पंदरमा महीना पांस तरीक को पूरा हो जाएगा हम क्यों मिल रहे हैं और क्यों यहां लगातार इंट्रेस्ट लोग ले रहे हैं और क्यों सीख रहे हैं और क्यों सीख के आगे काम कर रहे हैं हम कर क्या रहे हैं दर कौन मानने आने वाला है, कौन मारेगा, हम को अतनी बड़ी संख्या में हैं, जो मार होती है, मार खाली सरीर को काटना या सरीर में गोली मारना या सरीर को एक्जेंट करके मारना ही मार नहीं होती है, वैसे ही नहीं मरता है आदमी, मार के लिए, मारने के लिए, अगर आप किसी मनुस्य का मन मार दो किसी बच्चे का मन मार दो किसी महिला का मन मार दो कोई बच्चा आपके पास आए आपका बच्चा आपका बेटा आपकी बेटी और वो पूछे कि पापा पापा पिताजी पिताजी जरा मुझे यह पस्न का जवाब बना दो और बड़े उचलते हुए मन से खुशी मन से आये कि उसके पिताजी उसका इस सवाल के जवाब देंगे और पिताजी लगे मोबाइल में और हाथ पकड़े जड़क दिया उसका भाग यहां से क्या से उटिश दे सवाल पूसर रहता है या पूसर ही रहती है तो आपने सवाल बताया निए उससे फरक नहीं पढ़ता तर बच्चे का मन मर गया और बच्चा अदास होके चला गया हुआ कुछ नहीं है उसने पूछा आपने मना कर दिया बात तो छोटी सी है पर उस बात से उसका मन मर गया तो कि उसकी वैलू खतम हो गई तो ये बुद्ध ने हमें बताया और ये सिखाया कि जो मन की मार होती है वो सरीर की मार से भी जादा क्षपनाक होती है जानवर के अंदर बहुत थोड़ा मन होता है इसलिए जानवर को फरक नहीं पड़ता पर जो मन उससे है उ एक वरत ने बहुत बड़िया खाना बनाया घर के अंदर पूरी महत लगाई दिनात लगा दिया और जरासन नमक फालती पड़ गया और आपने खाना खाते में नाक मार दिया क्या खाना बनाया है कितना नमक डाल दिया खाना बनाना नहीं आता वरत का मन मर गया और उसका मन में मन नहीं लगेगा चार बाताना और रुक खराब हो जाएंगी कोई बरतन जल जाएगा कोई दूर जल जाएगा उसका मन मर जाएगा दुबारा सब्सक्राइगा बनाए ना बनाए कितने दिन लगे ठीक होने में पता नहीं कोई आदमी है दफ्तर में बहुत बड़िया गा करता है अफसर बहुत बढ़िया काम करता है कोई कलाकार बहुत बढ़िया गाता है बहुत बढ़िया और आपने ये क्या गाता है क्या काम करता है तुरी की तो अकल खराब है तुम्हारी तो जात ऐसी है तुम्हारा तो धर्म ऐसा तुम्हारा तो इमान ऐसा तुम तो होई ऐ से फलाना डिराना यह सेंटेंस सारे जितने भी हैं जितने भी वाक्य हैं यह उस व्यक्ति को खत्म करने के लिए उसके काम को खत्म करने के लिए उसके मन को खत्म करने के गा उसका विरूदी हो जाएगा बहुत ज्यादा मन मर गया तो हत्यार बोटा सकता है आकमन कर सकता है बहुत ज्यादा डिप्रेस्ट में आ गया तो कुछ उल्टा सीधा भी कर सकता है मन को मारना सरीर के मारने से और वचन के मारने से ज्यादा खतरना है वचन से कैसे मारा जाता है वचन से ऐसे मारा जाता है कि कोई टॉंट कस्तिया कोई उटा सीधे कोई बात कह दी किसी में थोड़ी बहुत इदर दर के कह दिया अरे तो है ऐसा इसके तो बाली बेकार है इसकी में इधर ओधर लोग रोजों को सुनाय जाते हैं इससे वचन की मार बोरते हैं वचन और दोसी वचन की मार होती है कि किसी की सुनो ही मत यानि कोई एपनी फरयात कर रहा है आप उस्पे सुनो ही मत जैसे आप मुझे खक्त्म करना चाहzes तो सारे के सारे अगर यहां से पूर्टेक छोड़के चले जाए तो मेरे वचनों का खतम हो जाएगा हलागी मुझे फरक नहीं पड़ेगा क्योंकि मैं विपसना वाला वेक्ति हूं मैं चीज़ों को समझता हूं तीन सो नहीं सादमी है तो भी और निस चाह तो भी और कोई न कि मार सरीर की मार जिस जो आदमी मन से नहीं मरता जो आदमी वचन से नहीं मरता बात से नहीं मरता उसको फिर पिटाई करेंगे उसकी तांग तोड़ेंगे उसको धक्ता मारेंगे उसके कपड़ेंगे उसके उपर कुछ डाल देंगे कोई चाही फैंक देंगे उसके उपर क बाकी सबकों तो हम देख लेंगे, कोई समस्था नहीं हमारे संख्या बहुत ज़्यादा है, जिनकी संख्या ज़्यादा हो वो जीत जाते हैं, पर मन की मार ऐसी होती है, जो दिखाई नहीं देते हैं, और जिसको मारना हो, उसको मन से मारा आ जा सकता है, तो हमारे जो लोग है उनको पिछले 400-500 साल से मन से मारा जा रहा है। और मन से मारते मारते उनकी यह अहलत कर दी है को उन्हें पढ़ना छोड़ दिया, उन्हें लिखना छोड़ दिया, वो पढ़ा ही भूल गए, वो अडंबर में आ गए, वो सराप पीने लगे, वो जूआ खेलने लगे, वो किशी ने काम किया और किया दिया भग जा तेरा किस बात का पैसा है तो उसका मन मर जाता है सरीर मर जाता है पूले दिन तो लगा और बाद में उसको भगा दिया पैसा भी नहीं दिया और बावन प्रिकार का मन होता है हर एक प्रिकार का मन चलता है खुशी का मन है दुख का मन है अपसोस का मन है जो मन आता है वो कसला मन होता है उत्केजित मन होता है तुरोधित मन होता है इसनेह वाला मन होता है मिर्दू वाला मन होता है करोना में मन होता है बहुत सारे मन के प सब बुद्धने सिखाए हूं ने भी सीक्षR पर जिल लोगों ने हम को got Jesus Tee में को पहुंचा दिया उन्होंने का उल्टा इस्टा इस्तमाल किया और अच्छा इस्तमाЛ किए क्या क्योंकि उन्हों ने अपने आपको बडा लिया और हम को खत्म किया पर हम अपनी कला को नहीं सीख पाए महासामन हमारा बुद्ध हमारा पर हम उसकी कला का इस्तमाल ले जानते हैं इस कला के इस्तमाल को ही हम यहां बताते हैं कि कैसे आपको अपने मन के बल को बढ़ाना है और कैसे मन के बलब को मनोबल से आपने सारे चीजिए जीतनी है इसलिए हम एखटे होते हैं एक तो एकटे होने से मन बल अपने आप भी बढ़ जाता है एक बाँ लगे है रितने सारे आदमी है ये तो हमारी दरसल वर्च्वल जो कालपनिक और आभासी हमारी ये संगती है, जो संगती हमारी एक्च्वल लगती है, जो जमीन पे लगती है, जो आभासी नहीं है, जो वास्तविक है, उसमें तो हमारा जो मनुवले बहुत ज़्यादा बड़ता है, और बहुत ज़्यादा ह कैसे है पढ़ाई महंगी कर दो इसकूल बंद कर दो पढ़ेंगे नहीं पढ़ेंगे नहीं तो जानेंगे नहीं जानेंगे नहीं तो तेजी से तरक्की नहीं कर पाएंगे तेजी से कटे नहीं पाएं रोजगार शिन लो ताम मत दो या इतना पैसा दो के बस रोटी खाए और मजदूरी करता है अब काम करता रहे पर इस से ज़यादा ना सोचे और एक टाइम की डोट- डोटी दो कितनी तरका दो कि इसके बच्चे और ये एक टाइम एक kauना खाए सके जी वित रहें बस तो टाइम खाना खाएंगे तो बीमारी कभी ठीक ही ना हो, बीमार होके मर जाए, तो बीमार होके मर जाएगा, दवाई होगी, डॉक्टर होगा, पर इलाज नहीं होगा, भेंगा पैसा है, पैसा है नहीं, तो बात नहीं बनेगी, तो इखटा मत होने दो, इसलिए इनके जो प्राना संग है, समर संग है, उस आपस में लड़ते रहे हैं और इनको याद मत होने दो कि ये कभी समड़ थे और ये कभी एक भाई थे इनके धन और संपदा है उनकी धन संपदा को एकटा कहीं करा लो जैसे बैंक पगरा में करा लो और उस बैंक मैंसे पैसा लेके कहीं इधावदर कर दो या उस पैसे को सार महंगी कर दो, इतनी महंगी कर दो कि ये कमाएं सो रुपे और वो चीज आए दो सु रुपे की, तो इनका सारा पैसा चीन लो, इनका धन चीन लो, तो इनकी जच चीन लो, इनको हमेसा गाली बको, इनको ये कहते रो कि तुमारे बसकी कुछ नहीं है, तुम कुछ नहीं जानत है और कमाल की बात यह है कि इस सिस्टम के जिनमदाता बुद्ध है पर बुद्ध ने इस सिस्टम का निगेटिव इस्तमाल करना उल्टा इस्तमाल करना नहीं सिखाया उन्होंने हर सब्द के आगे सम्यक्सम लगाया पर जो सैतान है वो तो सम्यक्सम करेगा नहीं जो सैतान है वो तो असम्यक करेगा असम्यक असम्यक ये काम करेगा और वही काम करता है सैतान हमेशा उस चीज को उल्टा घुमाता है जिससे चीज़ ठीक होती है तो उल्टा घुमा दिया उसने और उल्टा घुमाने के बाद में जो लोग यहां निन्या में परसेंट से ज्यादा थे उन धन भी नहीं सुरक्षा भी नहीं उनकी बेटियों को उनको बेटे को ले जाते हैं कोई रेप कोई मर्डर करता है ये सारी चीजें सारी दुनिया में चलती है पर सारी दुनिया में ऐसा नहीं है कि लगाता चलती रहेंगे इसका इलाज है और इसका इलाज भी बुद्ध ने लिया है और बुद्ध ने इलाज बनाया नहीं है बुद्ध को उनकी वरासत में मिला उनके पूर्वज़स मिला जिस संग के वो मेंबर थे और उनको भी कहां से मिला प्रकृति से मिला कैसे मिला जितने लोग थे हम सारे सारे हमारी राष्टियता क्या थी समन जैसे आज हम कुछ लोग जो हमारी विचारध़ा के विपरीत थे वम थे वम थे और याचक्त थे याचक मतना मांगने वाले थे उस हमेसा मांगते थे क्योंकि बाहर से आद Smackा आद में आ ता जबना खेत हम सारे के सारे समढ रहे हमी राजा हमी पढ़ने वाले हमी पढ़ने वाले इस सारी बातें सारी के सारी चीजे सबको पता है समराट असुक के समय हमने महाभारत बनाया इसको कोई नहीं नहीं कार सकता और समराट असुक ने इस देश को गुद्धिष्ट राष्ट बनाया और बुद्धिश्ट राष्ट की महल लगाई और बुद्धिश्ट राष्ट के नियम नाए इसको कोई नहीं नहीं कर सकता है। यहमारी पहचान समझ की पहचान बहुत पुराणी पहचान को जो बच्छों को बचाने के लिए कि हमको इखटा होना पड़ रहा है अपनी एक्जिस्टेंस के लिए अपने अस्तित्व के लिए अपने आपको बचाने के लिए अपने बच्चों को बचाने के लिए क्योंकि आगे आने वाले जो समय है वो बड़ा कठिन है कठिन इसलिए है क्योंकि सारा काम मसीने करेंगी मनुस्य की जरूत नहीं पड़ेगी सफाई का काम मनुस्य करेंगी जो कपड़े बनाने का सारा काम मसीने करती हैं अब तो सामाल लाने ले जाने का काम भी ड्रोन करते ह है जो मनुस्य की जरूरत खतम होती जा रहे है और मनुस्य की जरूरत restrictive होती तो उसता एक बुद्ध के अकॉर्डिंग एक बहुत बड़ा पाप आता है जो उसके परिवार को भी नश्ट करता है इसलिए डारेक्ट किलिंग ना करके इंडारेक्ट किलिंग की जा रहे हैं इंडारेक्ट किलिंग का मतलब है एपिटेक्श रूप से मारा जा रहा है अगर अगर बीमार है तो दवाई मत दो, अगर सरीर तगड़ा है पड़ा लिखा है तो काम मत दो, अगर इज्जत है तो इज्जत चीन लो, अगर धन है तो धन चीन लो, और अगर इखटे हैं तो उनको इखटा मत होने दो, यहां तोती की जानट की पड़ी है, अगर हम इखटे हो लोगो संगत का मतलब है संगत साथ साथ गति करो संग संग गत्थी करो एक साथ रहो जैसा के महा पुर्षंन besteht का एक एक हुनकार एक ही सब कुछ हैrun इंगल्ञ इठा के बार नबर कorem होना है एक होना है और हमाई लोग वो कह दिया यह एक कोई ऊपर बैठा हुआ है उसके लिए यह कि अरे भाई वो नीचे जो लोग है उनके लिए एक बोला है एक रहो एक होके बोलो अगर हम सब एक हो जाते हैं तो सम्विधान यह कहता है कि जिसकी जितनी संख्या भारी कर लो अपनी कार गुजारी जो कार वन परसेंट है तो जो चाह है पास करा लो जैसे चाहाऊ वैसा करो आदो मसीनों को लागा दो काम पे जितने भी बिरुज़जादा सबस्क्रेंबगां लगा दो पर जिसकी नियत काम देने की ना हो, जिसकी नियत लोगों को दवाई देने की ना हो, जिसकी नियत लोगों को सही डिस्ट्रिपूशन देने की ना हो, जिसकी नियत देश में पैसा माटने की ना हो, उससे ड़ल नहीं सकते हैं, पर अगर इखटे हो जाते हैं, तो आपका सिस्टम है उसमें कोई कहता हो कि सम्विधान नियम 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 होना है इसके लिए पढ़ाई जरूर नहीं है कोई कहे कि हमको बहुत साथ पीएजडी डॉक्टर डॉक्टेट आदमी चाहिए हमको विद्यशी से यूनिवस्टी से पढ़े हुए लोग चाहिए हमको बड़े जीव चाहिए कोई जरूरत नहीं है एक बुद्धी जीवी एक वोट के बरावर है एक पड़ा लेखा जो डॉक्टर है प्रोफसर है आज के बरावर है और जो नाले समयाजक्झ वैलू की नेखां में ड्मस्दारी के साथ रखी है वो जो नाले पे हमारा आदमी बेठा हुआ है उसका बी एक बोट प्रोफिसर का बना हुआ है हमारा समड़ है उसका बी एक बोट दौनों बरावर है कोई कहता है बहुत बड़े धनुआन होंगे तोब बात बनेगी बिल्कुल जरुत नहीं है कोई अगर मिलेनियर है जिसके पास में अर्वों खरोग रुपया है और वो हमारे समठ समाज का है और कोई फकीर है मांग के खाता है किसी बुद्विहार में काम करता है या कोई भिकू है जो जीवने कमाता नहीं दोनों का बरावर है कोई आदमी ये कहे कि मैं बहुत जानकार हूं मैं तो बहुत अच्छा बोलता हूं मैं तो बड़ा समझदार हूं मैं तो लोगों को बड़ा समझाता हूं और कोई समझने वाला है जो ब्लूद पीछे बैठा हुआ य उसकी समझ में नहीं आता है तो दोनों का वैलू बरावर है समिधान की निगामे समझने वाले गावी और समझने वाले गावी। वो ये कहे कि जो चात्र है उसका वैलू और जो चात्र नहीं उसका वैलू अलग लगए तो सारी वैलू बढ़ा हो इसलिए जो बुद्ध ने कहा उन्हों ने कहा संग संग की संग में आना है और बावा साव अमिट ने कहा और्गिनाईज और्गिनाईज का मतलब है संग में हमारे लोगों ने इसको संग्ठन समझ लिया संग्ठन का मतलव है इसलिए इसलिए जतने भी नहीं आपस में फंते उप लड़ाई होती है एक दूस्रे से बात करने पसंद ही करतेと思います अगर और अपना ध्यान से देखोगे तो आप यह पाऊगे के फूरे समय जुतने भी अब तक से साल में जबिब से बावसाब में हमें इस भी समगासरा दिया है तब से जितने भी हमारे आर्थिक दलों के नेता हैं और जितने भी हमारे समाज काम करने वाले जो संम्ठने उनके नेता हैं बावा साब के जर्नाद इन पे भी इकृता बैटकर चाय नहीं कிते वो और जन दिने दू बाद छोड़ो जो मरवर दिन आता है 6 दिसंबर का उस पे वी एक साथ अपसोस परकटनी करते हैं कि बावा साब हम सरमिंदा है और वो मुर्ख अभी तक जिन्दा है इस बात के लिए भी वह अपसोस परकटनी करते हैं इससे यह पता चलता है कि हमारी हरत बहुत ज़्यादा खराब है हमारे तो संग्ठन भ पूटना है क्योंकि उनका जो इस्ट्रक्चर बना हुआ है वो जिस आधार पर बने हुए हैं उनका कोई मालिक होता है हर संग्ठन का कोई मालिक है और संग्ठन कभी भी समाज के पिर्टी उत्तरदाय तो नहीं होते हो समाज को जवाब नहीं देते क्योंकि संग्ठन समाज के कहने से नहीं बंते संग्वती को मालिक होता है रोग संग्थन संपर ईभापारी काम है पिर संग्ठन का आस्ते कोई परप्राप नहीं आया है कोई बहुत तो बता दे यहां जो यह पोर्टल है रोज खुलता है कोई बता है कि संग्ठन के क्या परप्राप्त नहीं गड़ते पर संग्ठन हमेशा तूट फूट में काम करता है और जो संग है उसमें हमेशा उद्ध से प्राव करता है तो कि संग में संग्ठन की कोई बीमारी नहीं होती ना तो संग्ठन का ना तो संग्ठन कोई मालिक होता है ना ही संग्ठन के अंदर पैसा और चंदर लिया जाता है ना ही संग के अंदर किसी व्यक्ति की चलती है ना ही संग व्यक्ति वाद में जाता है ना ही संग व्यक्ति पैदा करता है ना ही संग के अंदर को नेता होता है ना ही संग के अंदर मंच माला होती है ना ही पद और प्रतिष्टा होती है ना ही भावा होती है ना ही उसमें अध्यक्ष होता है ना उसमें जनल सेक्टी होता है उसमें तो साधान लोग होते हैं और चलता है लोगों को यकिन नहीं होता कि संग ऐसे चल सकता है क्योंकि देखा नहीं ना कभी बुद्ध ने चलाया संग बुद्ध से पहले चलाया समने लोगों संग बुद्ध के पिताजी ने संग च है और वह लोग चुनके एक उपर नीयता बनाते हैं जिसको पादान मन्ती बोलते हैं और वह काम करता है लोगों को पसंद आया थैं प्तान मन्ती नहीं आया तो उसको उठा देते हैं यह संघ का इस्टेक्चर बावसाब ने दिया है पर हमारे संग्ठां के लोग नहीं समझे वो कहते हैं कि संविधान बचाएंगे संविधान बचाएंगे अरे भाई आप संविधान कैसे बचा लोगे आप कहते हो किसी को साप ने काठा और साप काठे का इलाज करेंगे और साप को आप फिर दुवारा साप कटवा के लाज करोगे, कैसे कर लोगे, आप खुद तूटे हुए हो, फिर किसी को कैसे जोड सकते हो, आप तो जहर पे जहर खाय जा रहे हो, तो मनना आपका तह है, पर संग इन सबसे अलग रहता है, इसलिए यहां लोग इखटे हो रहे हैं, एक बलुक प्राप्त करने के लिए हमको जीवित रहने की जोड़ है, इसलिए पहला काम करना है, कि हम जीवित रहें, अगर हम जीवित रहेंगे, तो बाकी काम हम बाद मिम कर लेंगे, और अगर जीवित नहीं रहेंगे, तो हम कोई काम नहीं कर सकते, और जीवित रहने की एक छोटी स है कि हमको संग की स्रण में जाना है संग में जाना है संग में रहना है साथ साथ रहना है यही सब ने कहा है जीते भी वहीं है जो संग में रहते हैं जो जानवर संग में रहता है वो शिकार करता है और जो संग से अलग हो जाता है उसका शिकार हो जाता है जब तक हेराने एक जुन्ड में रहते हैं शेर की हिम्मट नहीं होती कि उस पर हमिला कर दे और जैसे ही एक छोटा बच्चा है जो बीमार है या चोटा बच्चा है या कोई भूल से आ गया है शेर उसको जपट पड़ते हैं पर सेरों का जुण्ड भी सुरक्षित नहीं अगर वो संग में नहीं है एक अकिला सेर अगर ज़ंगल में चलता है तो उसको कुतों का जुण्ड फार देता है और कुत्ते भी सुरक्षित नहीं अगर एक कुछ तालग चलता है तो उसको बांग फार देता है और बांग भी सुरक्षित रही है अगर अकिला बांग चलता है तो उसको सेर फार देता है ये चैन चलती रहती है जो अलग रहेगा वो मारा जाएगा और जो इखटा रहेगा वो जिंदा रहेगा चाहे वो जानवर भी इखटा चलता है इखटा हमला करता है मदुमकी इखटा हमला करती है इसलिए जीवत रहती है बच जाती है और समुद में छोटी-छोटी मचलिया भी इखटी चलती है तो बड़ी मचली से बच जाती है और उपर जो पक्षी उड़ते हैं वो भी एक गुरूप मे कि यह जिद्ध है अपने स्टित्व को बचाने के लिए जुडएंगे तो जीतेंगे और जो जुड़े हैं वो हमेसा जीते हैं जब जब जुड़े हैं तब तब जीते हैं जैसे जैसे जुड़े हैं वैसे वैसे जीते हैं और इसे जुड़ने के लिए हम लगाता लगाता में हैं अपना खाना अपना पानी अपना आसन अपनी चाए अपनी कॉफी अपने बिसकुट अपने साथ लाएं क्योंकि पंद्रे अगस्त को कोई मार्केट नहीं खुलती है मैट्रो से आएं यह गाड़ी से आएं कैसे भी आएं सुबह नोवाश से लेके साम चारवे तक सिर से मारा गया सामान सारा सब्सक्राइब दिया गया और बावास साब में संगल प्लिया उस जगर को देखेंगे वहां जाके संगों को नमन करेंगे उसके बाद मैं फिर 16 अक्टूबर की 2000 लोगों में मीटिंग है जो अधिकतर डॉक्र महां आएंगे पर हम सब भी महां पहु के अंदर जो मीटिंग रहेगी वह दसेयार आदमियों की दिल्ली के अंदर संगती रहेगी यह हमारा चलेगा कंसेप्ट आपको बता दिया है कोई भी प्रसन अगर आपको लगता है कंसेप्ट में तो आप बिना पूछे ना जाएं क्योंकि अगर आप नहीं पूछेंगे तो बात नहीं बनेगी इसका कान मताता हूँ आपको क्या है अगर आप ध्यान से देखोगे तो पूरे भारत में जितने भी संगठने जिनकी संख्या 29 लाग है वो एक तरफा है एक तरफा का मतलब है कि मंच पे आदमी जो बोल देता है उसको जवाब नहीं देता कोई पू सवालों के जवान नहीं दोगे आप किसी भी हलत में ना जीत सकते हो और किसी के किसी विश्ती को जोड़ सकते हो nor कोई बात कО अच्छे तरी sudah कर सकते हो बुद्धने हमेसा खुद जाके तरकी हैं लोगों से या लोगों को बला कर तरकी आए सवालों के जवाब दे कर हूंन साफ ने अकेले दिया, छै मोटी मोटी किताव हैं, अगर कभी पड़ोगी तो आपको संज्दा आएगा, तरक से हम जीते हैं, जिसके जितने प्रसंद हो, तो पूचहे, आज पूचहे, कल पूचहे, रोज पूचहे, यहां रोज रोज आते हैं, जितने ज्यादा सवाल पूछेंगे, उतनी जल्दी हम मुक्त हो जाएंगे, और जितने कम सवाल पूछेंगे, उतनी जल्दी हम गुलाब हो जाएंगे, संगंग नमामी धन्यवाद। आप सबी से ये निविदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी है और आपको लगता है कि धम की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भासा में कनवर्ट करके आगे बढ़नी चाहिए या प्रिंट में, किताब में छाबनी चाहिए या इसकी जो audio है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए तो आपको liberty है, आपको छूट है ये सबी copyright free है आप अपने facebook पे, अपने page पे, अपने tutor पे या अपने handle पे या link को कहीं भी share कर सकते हैं कहीं भी चला सकते हैं आप YouTube पे चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं इसके लिए इजाज़त लेने की या पर्मिसर लेने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है आप इसको अपना मान के चलाएं क्योंकि धम सबका है हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुर्सो का है उन्ही की बात को सरल भासा में बताते हैं हमारा सिर्फ इतना राइट हैस पे कि हम इसको लोड कर देते हैं बाकी सारी ये पुझी आपकी है धन्यवाद संगं सरेनं गच्छामी संगं सरेनं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामी दूतियं पी बुद्धं सरेनं गच्छामी दूतियं पी धम्ममर सरेनं गच्छामी भूतियं पी नमंग सर्णं गच्छानी, भूतियं पी सर्णं सर्णं गच्छानी, ततियं पी बुद्धं सर्णं गच्छानी, ततियं पी बुटंग सर्णाँ कच्छामी ततियं पी धम्ममर सर्णाँ कच्छामी पिसन्दम सर्णम पिर्शामी साथो, साथो, साथो